बदलते वक्त के साथ ये Unified Payment Interface यानी UPI आम लोगों के जीवन का एक जरूरी हिस्सा बन चुका है आजकल जादतर लोग हर छोटी बड़ी खरीदारी के लिए UPI के जरीए पेमिंट करना पसंद करते हैं नोट बंदी के बाद कैश की जगें स्मार्टफोन ने लेली लेकिन अब ये आफ़त आपको महंगी पढ़ने वाली है क्या हो अगर आपको पता चले कि 1 अप्रेल से UPI से लेन देन महंगा होने वाला है जी हाँ तो चलिए जानती हैं क्या क्या बदलाव होने वाले हैं नमस्कार मैं हूँ सलोनी सरीन दो दिन बाद यानि 1 अप्रेल 2023 से न्यू फानेंशियल इयर शुरू होने जा रहा है इसकी शुरुवात के साथ ही UPI से लेन देन भी महंगा होने वाला है National Payment Corporation of India यानि की NPCI ने Unified Payment Interface पेमिंट को लेकर एक सरकुलर जारी किया है जिसमें एप्रेल की पहली तारीक से UPI से होने वाले मर्चेंट पेमिंट पर PPI चार्ज लगाने की सिफारिश की गई है मंगलवार को जारी किये गए सरकुलर के मताबिक NPCI ने Prepaid Payment Instrument यानि PPI लगाने की तयारी की है ये चार्ज 0.5 से 1.1 फीसिती लगाये जाने की सिफारिश की गई है सरकुलर में UPI के जरीए 2000 रुपे से जादा की ट्रांजेक्शन बर 1.1 फीसिती Prepaid Payment Interface यानि PPI लगाने का सुझा दिया गया है अब सवाल ये आता है कि ये चार्ज किसको देना होगा तो इसको लेकर NPCI की और से सफाई आई है NPCI का कहना है कि UPI में Bank to Bank लेन देन मुफ्थ होगा 99.9% लेन देन इसी तरह होते हैं UPI से वालेट में पैसे देने पर चार्ज लगेगा वो भी ग्रहक को नहीं बलकि दुकानदार को देना होगा बता दे PPI में वालेट या कार्ड के जरीए ट्रांजेक्शन आता है आमतोर पर Interchange Fees कार्ड भुकतान से जुड़ी होती है और इसे लेन देन को स्विकार करने और लावत को कवर करने के लिए लागू किया जाता है National Payment Corporation ने अपने सर्कुलर में कहा कि इस नए नियम को एक अप्रेल से लागू करने के बाद इसकी समिक्षा 30 सितमबर 2023 से पहले की ज़ाएकी तो फिलाल के लिए इतना ही थांक यू